हेलो फ्रेंड्स, आज हम डिस्कस करेंगे thermodynamic derivation of relation between molecular weight and depression in freezing point के बारे में। देखिए, अगर हम किसी सब्सटेंस के freezing point की बात करें तो इस टेम्परेचर पर उस सब्सटेंस की सॉलिड और लिक्विड फॉर्म के लिए वेपर प्रेशर की वैल्यू सेम होती है। अब अगर हम किसी सॉल्वेंट में नॉन वॉलेटाइल सॉल्यूट ऐड करते हैं तो उस केस में उस सॉल्वेंट का वेपर प्रेशर लो हो जाता है और इसी वजह से सॉल्यूशन का जो freezing point है वो प्योर सॉल्वेंट के कंपैरिजन में लोअर होता है। तो हम कह सकते हैं किसी भी सॉल्वेंट का जो freezing point है वो नॉन वॉलेटाइल सॉल्यूट ऐड करके डिप्रेस किया जा सकता है। अब molecular weight और depression in freezing point के बीच में जो रिलेशन है उसके Thermodynamic derivation को हम इस ग्राफ की हेल्प से समझेंगे। देखिए, यहाँ पर B C curve liquid solvent को रिप्रेजेंट कर रहा है और डी ई कर्व सॉल्यूशन को रिप्रेजेंट कर रहा है। इसी तरह से B A curve frozen solvent को रिप्रेजेंट कर रहा है। तो हम इस डायग्राम में बी ए और डी ई कर्व को कंसिडर करेंगे। पहले बात करते हैं बी ए कर्व की, जो कि सॉलिड वेपर इक्विलिब्रियम को रिप्रेजेंट कर रहा है। मींस बी ए कर्व पर सॉलिड और वेपर फॉर्म प्रेजेंट होती हैं। तो हम इस इक्विलिब्रियम के लिए क्लॉसियस क्लेप्रियन इक्वेशन को कुछ इस फॉर्म में लिखेंगे। देखिए, कर्व बी ए की बात करें तो इस पर हम इन दोनों पॉइंट को कंसिडर करेंगे। मींस टी एफ पर प्रेशर की वैल्यू हो जाएगी पी नॉट और टी नॉट एफ पर प्रेशर की वैल्यू हो जाएगी पी नॉट वन। तो ये हो जाएगी इस तरह से इक्वेशन नंबर वन। अब इसको अगर एलसीएम लेके सॉल्व करते हैं तो ये हो जाएगी इक्वेशन नंबर टू। अब यहाँ पर ग्राफ में जो P1 है वो सॉल्यूशन का वेपर प्रेशर इस टेम्परेचर पर होता है। P not one pure solvent का वेपर प्रेशर हो जाएगा और P not की बात करें तो वो सॉल्यूशन का वेपर प्रेशर इस टेम्परेचर पर होता है। टी एफ हो जाएगा सॉल्यूशन का freezing point, T naught F हो जाएगा प्योर सॉल्वेंट का freezing point, आर हो जाएगा गैस कांस्टेंट और डेल्टा एच सब्लिमेशन हो जाएगा मोलर हीट ऑफ सब्लिमेशन। अब देखिए, Depression in freezing point को हम इस इक्वेशन से रिप्रेजेंट करते हैं और अगर हम डाइल्यूट सॉल्यूशन के लिए Depression in freezing point की बात करें तो इसकी वैल्यू बहुत कम होती है। देखिए, अगर हम किसी भी सॉल्वेंट में बहुत कम अमाउंट में नॉन वॉलेटाइल सॉल्यूट ऐड करते हैं तो उस केस में उसके freezing point में जो डिप्रेशन आएगा वो बहुत कम होगा। तो हम कह सकते हैं सॉल्यूशन का जो freezing point है वो प्योर सॉल्वेंट के इक्वल ही होता है।
तो हम इक्वेशन टू में टी एफ को टी नॉट एफ के फॉर्म में लिख सकते हैं और इन दोनों को हम टी नॉट एफ स्क्वायर के फॉर्म में लिख सकते हैं। अब इस वैल्यू और इस वैल्यू को जब इक्वेशन टू में रखेंगे तो ये हो जाएगी इक्वेशन नंबर थ्री। देखिए इक्वेशन टू की बात करें तो उसमें यहाँ पर T naught F minus T F upon T F T naught F लिखा हुआ था, तो यहाँ पर हमने डेल्टा टी एफ लिख दिया और यहाँ पर हमने टी नॉट एफ स्क्वायर लिख दिया। अब इसके बाद हम कर्व डी ई को कंसिडर करेंगे जो कि लिक्विड और वेपर के बीच में इक्विलिब्रियम को रिप्रेजेंट कर रहा है। तो देखिए डी ई कर्व के लिए हम इन दोनों पॉइंट्स को कंसिडर करेंगे। मींस टी एफ पर जो प्रेशर की वैल्यू है वो हो जाएगी पी नॉट और टी नॉट एफ पर जो प्रेशर की वैल्यू है वो हो जाएगी पी वन। तो लिक्विड वेपर इक्विलिब्रियम के लिए क्लॉसियस क्लेप्रियन इक्वेशन को हम इस तरह से लिख सकते हैं। अब इसको एलसीएम लेके सॉल्व करते हैं तो ये हो जाएगी इक्वेशन नंबर फोर। अब देखिए जैसा कि हम जानते हैं Depression in freezing point की वैल्यू ये होती है और ये जो वैल्यू है वो इसके इक्वल होती हैं। तो हम यहाँ पर डेल टी एफ लिख देंगे और यहाँ पर टी नॉट एफ स्क्वायर लिख देंगे। तो ये हो जाएगी इक्वेशन नंबर फाइव। अब देखिए freezing point की बात करें तो उसमें जो सॉलिड कंपाउंड है वो लिक्विड स्टेट के साथ इक्विलिब्रियम में रहता है, लेकिन अभी जो हमने दो कर्व डिस्कस किए हैं उसमें एक तो हो जाएगा सॉलिड वेपर का इक्विलिब्रियम और दूसरा हो जाएगा लिक्विड वेपर का इक्विलिब्रियम। लेकिन यहाँ पर हमें सॉलिड और लिक्विड के बीच का इक्विलिब्रियम फाइंड आउट करना है। तो इसके लिए हम क्या करेंगे, इक्वेशन थ्री में से इक्वेशन फाइव को माइनस कर देंगे। देखिए जब सॉलिड का लिक्विड में कन्वर्जन होता है तो उस टाइम जो एंथैल्पी चेंज होती है उसको हम मोलर हीट ऑफ फ्यूजन या मोलर एंथैल्पी ऑफ फ्यूजन कहते हैं और इसकी जो वैल्यू है वो delta H sublimation minus delta H vaporisation होती है। मीन्स हम इस इक्वेशन की हेल्प से सॉलिड लिक्विड इक्विलिब्रियम ऑब्टेन कर सकते हैं। तो देखिए सॉलिड लिक्विड इक्विलिब्रियम के लिए इक्वेशन फाइव को हम थ्री में से सब्सट्रैक्ट करेंगे। यहाँ पर हमने लेफ्ट साइड को लेफ्ट साइड से माइनस किया है और राइट साइड को राइट साइड से माइनस किया है। यहाँ पर पी नॉट पी नॉट से कैंसिल हो जाएगा तो यहाँ L N P naught one minus L N P one आ जाएगा और राइट हैंड साइड में हम del T F upon T naught F square को और आर को कॉमन ले लेंगे। तो यहाँ पीछे रह जाएगा del H sublimation minus del H vaporisation. अब इसको हम इस फॉर्म में लिख सकते हैं और यहाँ पर हमने इसकी जगह डेल एच फ्यूजन लिख दिया है क्योंकि डेल एच फ्यूजन की वैल्यू ये होती है। तो इस तरह से ये हो जाएगी इक्वेशन नंबर सिक्स।
अब बात करते हैं राउल्ट्स लॉ की। तो देखिए राउल्ट्स लॉ के अकॉर्डिंग जो लोअरिंग ऑफ वेपर प्रेशर है वो x2 के इक्वल होता है। अब इसको हम इस फॉर्म में भी लिख सकते हैं और रीअरेंज करके इसको इस फॉर्म में लिख सकते हैं। अब इसके दोनों तरफ हम लॉग ले लेते हैं, तो ये हो जाएगी इक्वेशन नंबर 7। अब डाइल्यूट सॉल्यूशन की बात करें तो उसके लिए जो ये वैल्यू है वो माइनस एक्स टू के इक्वल होती है। देखिए जब L N one minus X two को सॉल्व करते हैं तो एक सीरीज ऑब्टेन होती है और डाइल्यूट सॉल्यूशन के लिए एक्स टू की वैल्यू बहुत कम होती है, या हम कह सकते हैं सॉल्यूट का मोल फ्रैक्शन बहुत कम होता है। तो इस सीरीज में जो हायर वैल्यूज होगी वो सारी नेग्लिजिबल हो जाएगी। तो यहाँ पर हम सिर्फ माइनस एक्स टू लिखेंगे। अब इक्वेशन 6 में हमें इसकी वैल्यू फाइंड आउट करनी है और अगर हम यहाँ पर देखें तो P1 ऊपर है और P not one नीचे है, तो इसको हम जब रीअरेंज करेंगे तो यहाँ का माइनस कैंसिल हो जाएगा। तो इस तरह से हमारे पास इसकी वैल्यू आ गई और इसको हम इक्वेशन 6 में पुट करेंगे तो इससे ये इक्वेशन ऑब्टेन होगी। अब इस इक्वेशन को हम रीअरेंज करके Depression in freezing point की वैल्यू फाइंड आउट करेंगे, तो ये हो जाएगी इक्वेशन 9। अब इक्वेशन 9 में हम x2 की वैल्यू फाइंड आउट करेंगे। देखिए x2 की बात करें तो उसकी वैल्यू N two upon N one plus N two होती है और डाइल्यूट सॉल्यूशन के लिए N2 की वैल्यू N1 से बहुत कम होती है, तो यहाँ पर हम N2 को नेग्लिजिबल मान लेंगे। तो x2 की वैल्यू हो जाएगी N two upon N one. अब N2 यहाँ पर हो जाएगा number of moles of solute और N1 हो जाएगा number of moles of solvent. N2 की वैल्यू हो जाएगी W two upon M two और N1 हो जाएगा W one upon M one. W two हो जाएगा सॉल्यूट का मास, W one हो जाएगा सॉल्वेंट का मास, M2 हो जाएगा सॉल्यूट का मोलर मास और M1 हो जाएगा सॉल्वेंट का मोलर मास। तो हम x2 को इस फॉर्म में या इस फॉर्म में लिख सकते हैं। अब यहाँ से जो x2 की वैल्यू आती है उसको हम इक्वेशन 9 में पुट करेंगे तो हमारे पास इक्वेशन 11 आ जाएगी। अब देखिए यहाँ पर delta H fusion upon M one को हम एल एफ से रिप्रेजेंट करेंगे, जिसको हम latent heat of fusion per gram of solvent कहते हैं। तो हमारे पास ये आ जाएगी इक्वेशन नंबर 12। अब देखिए अगर हम 1000 ग्राम सॉल्वेंट में सॉल्यूट का एक मोल डिसॉल्व करते हैं तो N2 की वैल्यू हो जाएगी 1 और W1 की हो जाएगी 1000 ग्राम। तो हम इक्वेशन 12 को इस तरह से लिखेंगे। मीन्स इक्वेशन 12 में हम W2 की जगह 1 लिखेंगे, M2 की जगह 1 लिखेंगे और W1 की जगह 1000 लिखेंगे। तो ये आ जाएगी इक्वेशन नंबर 13। अब सॉल्वेंट के लिए मोलर डिप्रेशन कांस्टेंट के एफ की बात करें तो उसकी वैल्यू कुछ इस तरह से होगी। देखिए, अगर मोलैलिटी की वैल्यू 1 होती है तो डेल टी एफ के एफ के इक्वल हो जाएगा। अब इक्वेशन 14 में आर, टी नॉट एफ और एल एफ सभी कांस्टेंट होते हैं, इसलिए के एफ की वैल्यू भी कांस्टेंट हो जाएगी। और जो इक्वेशन 14 है वो सॉल्वेंट या लिक्विड के molar depression constant, heat of fusion और freezing point के बीच में रिलेशन शो करती है।